दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान गर्वती महिलाओं को बहुत सारी शारिरिक परेशानियों का सामना करना पड़ता है और उन शारिरिक परेशानियों में से एक है पेट में दर्ध होना जी हाँ दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान पेट दर्द होना एक आम समश्या है और हर गर्वती महिला को पेट में हलका फुलका दर्द होता ही रहता है और प्रेगनेंसी के दौरान पेट में हलका फुलका दर्द होना आम बात है लेकिन आज की इस फीडियो में हम बात उसे उन्देखा बिलकुल भी नहीं करना चाहिए। खासकर जब आपको दर्ध अधिक और जादा समय से हो रहा हो क्योंकि प्रेगनिंसी के शुरुवाती दौर में होने वाला पेड दर्द एकोटॉपिक प्रेगनिंसी का साइन होता है और एकोटॉपिक प्रेगनिंसी में बच्चा गरभाशे के अंदर नहीं बलकि गरभाशे के बाहर होता है इसलिए प्रेगनिंसी के शुर्वाती दौर बे अगर आपको दर्द हो रहा है और काफी तेज दर्द है और लंबे समय से ये दर्द आपको महसूस हो रहा है तो ऐसे में आपको तुरंट अपने टॉक्टर से मिलना है प्रेगनिंसी की पहली तिमाही में अगर आपके पेट में तेज दर्द हो रहा हो, साथ ही मरोड हो रही हो और खून के कुछ धब्बे दिखाई दे रहे हो तो महिला को ऐसे दर्द को भी अंदेखा नहीं करना चाहिए क्योंकि ऐसा दर्द होना गर्वपात का लक्षन हो सकता है इसके अलावा प्रेगनिंसी की तीसरी तिमाही में अगर गर्वती महिलाओं को पेट के नीचे की हिस्से में तेज दर्द महसूस होता है साथ ही कमर में दर्द महसूस होता है तो उन्हें इस दर्द को भी अंदेखा नहीं करना चाहिए क्योंकि pregnancy की तीसरी तिमाही में ऐसा दर्द होने का कारण समय से पहले बच्चे का जन्म लेना भी हो सकता है ऐसे में अगर थोड़ी सी सावधानी रखी जाए तो प्रिमेच्वर डिलीवरी से बचा जा सकता है इसके अलावा ब्लीडिंग के साथ होने वाले पेड़ दर्द को भी गर्वती महिलाओं को अंदेखा नहीं करना चाहिए और अगर गर्वती महिलाओं को पेड़ दर्द के साथ ही उल्टी हो, दस्त हो, बुखार हो या फिर ठंड लगने की समश्या हो रही है तो इसको भी गर्वती महिलाओं को अंदेखा नहीं करना चाहिए कहने का मतलब ये है कि प्रेगनिंसी के दोरान अगर आपको लंबे समय से पेड़ दर्द हो रहा है और काफी तेज ये दर्द आपको महसूस होता है तो तुरंत अपने डॉक्टर के पास जाना चाहिए क्योंकि साथधानी में ही बचाओ है तो दोस्तों ये थी जानकारी के प्रेगनिंसी के दोरान पेड़ दर्द होना कब आपके लिए खतरनाक सावित हो सकता है मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए यूसफुल होगी वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेर जरू करें धन्यवाद